Hey student, welcome once again to your online classes. Last video में हमने exercise 7B का question number 1 से 10 तक आपको बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझाया था। इस वाले वीडियो में हम question number 11 से यानी कि 11 से आगे जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको आपको समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में कवर हो सके 20 मिनट्स के अंदर। तो आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। और आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा 1 से 10 वाला तो एक बार जरूर देख लें, क्योंकि मेन कॉन्सेप्ट वहीं पे है। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और ऊपर आई बटन में भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। इसके अलावा भी आपको 7 8 9 चैप्टर के भी पूरे वीडियोस आपको ऊपर आई बटन या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए हमारा ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन हमारे पास question number 11 इस वीडियो का, क्या कहा जा रहा है हमसे 11 में कि the fifth part of a number when increase by 5, यानी कि एक नंबर के फिफ्थ पार्ट में से जब हम क्या करते हैं 5 इंक्रीज कर देते हैं, 5 प्लस कर देते हैं, तो इक्वल हो जाता है its fourth part decrease by 4, यानी कि उसी नंबर के फोर्थ पार्ट को जब हम डिक्रीज करेंगे ना 5, तो उसी वो दोनों आपस में क्या होते हैं इक्वल हो जाते हैं। तो फाइंड द नंबर. देखो घुमाने के लिए बहुत लंबा इसको घुमाने की कोशिश किया है, लेकिन अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा और आपको मैंने समझाया था ना कि एकदम उसको दो तीन तरीके से आप समझना, अपने तरीके से जब क्वेश्चन समझ में ना आए तो उसको आगे पीछे घुमा करके कि वो हमसे कहा क्या जा रहा है। और सबसे बेहतरीन तरीका है समझने का कि आप लिख लिख के समझो, जो जो आपसे कहा जा रहा है ना उसको लिख लो। तो आइए मैं आपको लिख करके इसे समझाता हूँ कि आपको question number 11 कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहला काम आपको पता ही क्या करना है, स्टेटमेंट लिख लेना है छोटा सा कि let the number be x. हम मान लेते हैं नंबर जो है एक्स होगा, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कहा जा रहा है, अब यही सबसे मेन काम रहता है यहाँ पे, उसका एक इक्वेशन बनाना अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करके। तो देखो हम लोग क्वेश्चन में साफ साफ कहा जा रहा है कि जो नंबर है उसका फिफ्थ पार्ट में जब हम 5 इंक्रीज करते हैं तो एक्स वो नंबर है, तो एक्स का फिफ्थ पार्ट क्या होगा, एक्स बाई फाइव होगा। इसको हम और क्या लिख सकते हैं, एक्स वन बाई फाइव भी लिख सकते हैं, लेकिन लास्ट में हमको एक्स बाई फाइव ही लिखना पड़ेगा, तो हम डायरेक्ट लिख लेते हैं एक्स बाई फाइव, यानी कि एक नंबर का फिफ्थ पार्ट कहलाएगा एक्स बाई फाइव, उस नंबर का fifth part x by five हो जाएगा। इसमें हमें कहा जा रहा है कि 5 ऐड किया जाता है, इंक्रीज किया जाता है, तो प्लस फाइव, इंक्रीज करने का मतलब क्या होता है, 5 प्लस करना, तो इक्वल हो जाता है उसी नंबर के फोर्थ पार्ट में 5 डिक्रीज करने के, यानी कि वही नंबर आपको दोबारा से लिखना है, उसके फोर्थ पार्ट इस बार ले लेना है और इसमें से डिक्रीज करना है 4। और वही बस यही हमारा इक्वेशन बन गया और इसी को आपको बस सॉल्व करना है। एक नंबर था, उसके फिफ्थ पार्ट में हमने 5 ऐड किया तो वो इक्वल हो गया उसी नंबर के फोर्थ पार्ट में 5 डिक्रीज करने को। ठीक है, यहाँ पे 5 लिखा है कि हमको साफ बोला था 5 डिक्रीज करना, मैंने 4 लिख लिया था सीक्वेंस बनाते बनाते। तो ये हो गया हमारा, इस तरीके से इक्वेशन बन गया। अब आपको बस इसको सॉल्व करना है, तो आइए जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहला काम, ये जो हमारा है एक्स वाला उसको एक साइड, नंबर वाले को एक साइड कर लेंगे, यानी कि ट्रांसपोजिंग कर लेंगे। तो एक्स बाई फाइव पहले से लेफ्ट हैंड साइड में, ये जो हमारा एक्स बाई फोर है ये इधर आएगा, इधर पहले प्लस में था, लेफ्ट साइड का साइन देखना आपको, राइट साइड का साइन नहीं देखना। इसके लेफ्ट में प्लस का साइन था, इधर आकर के माइनस का साइन हो जाएगा। एक्स बाई फोर इक्वल के उस साइड माइनस फाइव पहले से है, ये वाला प्लस फाइव भी चल जाएगा तो ये भी बन जाएगा माइनस फाइव हमारा। Is that clear?
अब ये हमारा फाइव और फोर का एलसीएम लेना है हमको, फाइव और फोर का एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी, आप निकाल के भी देख सकते हैं क्योंकि दोनों को प्राइम नंबर से आपस में, तो ट्वेंटी को फाइव से डिवाइड देंगे तो आएगा फोर और ऊपर हो जाएगा ये मल्टीप्लाई तो फोर एक्स, माइनस का साइन है, ट्वेंटी को फोर से डिवाइड देंगे तो फाइव और ऊपर एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो फाइव एक्स, और इक्वल के उस साइड हमारा हो जाएगा माइनस टेन, माइनस फाइव और माइनस फाइव माइनस टेन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है हमारा। ये फोर एक्स और माइनस फाइव एक्स है तो फोर एक्स में से तो फाइव एक्स माइनस हो नहीं सकता, फाइव में से हम फोर माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा वन एक्स, जिसको हम एक्स भी लिख सकते थे, और बड़े वाले में माइनस का साइन है तो जो हमारा आंसर उसमें माइनस का साइन लग जाएगा, और नीचे में ट्वेंटी है, इधर हमारे पास माइनस टेन है। अब कर दो आप इस ट्वेंटी को इससे ट्रांसफर, तो ये हो जाएगा आपका माइनस एक्स, लिख लो इस बार माइनस वन एक्स लिखने की जरूरत नहीं है, माइनस टेन, और ये ट्वेंटी अभी डिनोमिनेटर में इधर आकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा न्यूमरेटर में, समझ में आया। तो अब इसको आप मल्टीप्लाई कर लो तो हो जाएगा minus x equal to ten twenty, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो टू वन जा टू और ये दो जीरो टू हंड्रेड हो जाएगा, और माइनस प्लस माइनस साइन लग जाएगा। अब ये माइनस और ये माइनस आपस में कट हो जाएंगे, तो एक्स का जो वैल्यू निकलेगा आपका वो हो जाएगा टू हंड्रेड, यानी कि वो जो नंबर है रिक्वायर्ड नंबर वो टू हंड्रेड है। तो लास्ट में आप जरूर लिख लें कि the required number is two hundred, इसमें यहाँ पे नंबर मैंने छोड़ दिया, तो आपको पूरा स्टेटमेंट भी लिख लेना है ताकि अच्छे से पूरे मार्क्स मिले आपको। तो द रिक्वायर्ड नंबर, यहाँ पे लिखा गया नंबर इज टू हंड्रेड। इस तरीके से आपको लिखना है स्टेटमेंट और ऐसे सॉल्व करना है। मेन काम है यहाँ पर आपका इक्वेशन बनाना। इक्वेशन बनाना समझ में आ गया आपको तो फिर आपको पूरा सॉल्व हो ही जाएगा, क्योंकि आपने exercise 7a में यही तो पढ़ा है, सॉल्व करना ही सीखा है इक्वेशंस को। तो बस मेन आपका इक्वेशन बनाना। आइए जल्दी से question number 12 भी देख लेते हैं क्या दिए हुए हमें। question number 12 हमारे पास क्या है, find two consecutive natural numbers whose sum is sixty three, यानी कि दो नेचुरल नंबर हमको बताने हैं जो कि कंसेक्यूटिव यानी लाइन से आते हों, ठीक है, जिनका सम जो है वो सिक्सटी थ्री है। इसको भी आपको मैं समझा देता हूँ, आगे भी और क्वेश्चन है सेम टू सेम, इनको भी एक बार हम रीड कर लेते हैं क्योंकि सभी सेम क्वेश्चन है। Find two consecutive positive odd integer whose sum is seventy six, यानी कि आपको कंफ्यूज करने के लिए आप इंटीजर वगैरह लिखा है। हमसे साफ साफ कर रहा है कि हमको टू कंसेक्यूटिव नंबर्स के बारे में बताना है, पॉजिटिव ऑड नंबर्स के बारे में बताना है, जिनको हम जब सम करें ना तो सेवेंटी सिक्स आ जाए। इसको भी मैं आपको जल्दी समझा दूंगा। थर्ड वाला भी बस रीड कर लेते हैं हम यहाँ पर कि find three consecutive positive even integer whose sum is ninety, यानी कि इस बार हमको थ्री कंसेक्यूटिव यानी लाइन से आने वाले पॉजिटिव इवन इंटीजर के बारे में बताना है जिसका सम हो नाइन्टी। तो ये तीनों क्वेश्चन देखो आपस में को रिलेटेड है, अगर आपको एक समझ में आ जाएगा ना सॉल्व करना तो पूरा समझ में आ जाएगा, लेकिन आपको मैं स्टार्टिंग का पूरे का समझा देता हूँ कि स्टार्टिंग में आपको क्या इक्वेशन बनाना है और क्या लिखना है। तो आइए question number 12 से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको वही काम करना है, let the first number be x, यानी कि फर्स्ट नंबर को हमको दो नंबर यहाँ फाइंड करना है। फर्स्ट नंबर को आप मान लो एक्स। अब देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि दो कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर हैं। नेचुरल नंबर हम किसको बोलते हैं, one two three four five six, ठीक है। होल नंबर में जीरो से हम आ जाते हैं तो zero one two three four five six.
इंटीजर हम बोलते हैं जिसमें निगेटिव नंबर भी आ जाता है, माइनस वन माइनस टू भी और प्लस वन प्लस टू भी, ये सबको इंटीजर कहते हैं। ये चीज़ आपको जानना जरूरी है। तो यहाँ हमसे क्या कहा गया था कि नेचुरल नंबर बताना है दो कंजिक्यूटिव। तो पहला वाला मान लेते हैं हम टू रहेगा, मान लेते हैं कि पहला वाला अगर टू होगा तो दूसरा वाला कितना होगा, थ्री होगा। और टू से वो कैसे लिखेंगे, मान लो कि हमने पहला वाला को एक्स मान लिया है, टू को हमने एक्स माना है, तो थ्री को हम फिर कैसे लिखेंगे, एक्स प्लस वन ही लिखेंगे, तभी ना हमारा मान लो पहला वाला अगर टू रहेगा तो उसका अगला वाला थ्री लाने के लिए हम क्या करते हैं, प्लस वन करते हैं, तो दूसरा जो नंबर कहलाएगा वो कहलाएगा x plus one. Is that clear? तो अब हमसे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कह रहा है कि जो लाइन से आने वाले दो नंबर हैं उनको ऐड करने के बाद कितना आता है, question number 12 कहाँ गया, सिक्सटी थ्री आता है, सम जो होता है सिक्सटी थ्री है, यानी कि जो फर्स्ट नंबर है एक्स जो भी है वो टू, बस मैं आपको समझाने के लिए कर रहा था ताकि आपको समझ में आ जाए कि एक्स प्लस वन हम कैसे लिखें सेकंड नंबर को, क्योंकि टू अगर पहला नंबर है तो दूसरा नंबर थ्री रहेगा जिसको हम लोग को एक्स प्लस वन ही लिखना पड़ेगा, तब ना टू और वन थ्री होगा। समझ में आ गया बात। अब एक्स प्लस वन कहाँ से आया, इसी तरीके से आगे भी, भी समझाऊंगा 13 14 में भी। तो हमसे यही कहा जा रहा है कि एक्स जो पहला नंबर है और जो दूसरा नंबर है एक्स प्लस वन, उनको जब हम ऐड करते हैं तो हमारा सिक्सटी थ्री आता है। बस अब इसको सॉल्व कर दीजिए आप, लास्ट आधा थोड़ा सा मैं कर देता हूँ, ये हो जाएगा two x plus one equal to sixty three हो जाएगा। अब ये वन को इधर ट्रांसफर कीजिए, माइनस में हो जाएगा, फिर एक्स टू को ट्रांसफर कीजिए तो ये डिवाइड में हो जाएगा, और इसको आप खुद से सॉल्व कर लीजिए क्योंकि आपने अभी तक टेन तक का पूरा सॉल्व किया तो ये तो आपके लिए दाल भात है। मेन रहता है देखो बच्चों ये वाला समझना कि ये कैसे हम माने, ठीक। तो ये अगर आपको समझ में आ जाए तो ये तो फिर कुछ नहीं है उसके सामने। हम अगला वाला भी उसी तरीके से आपको समझा देते हैं। 13 में हमसे क्या करा है कि find two consecutive positive odd integer, यानी कि अब ये कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे इंटीजर यूज़ किया है, यहाँ पे नेचुरल नंबर भी कह सकता था क्योंकि पॉजिटिव है, तो इंटीजर में पॉजिटिव कौन कहलाते हैं, वन टू थ्री फोर, यही सब कहलाते हैं पॉजिटिव इंटीजर। तो हमसे यहाँ पे ये भी कह रहा है कि वो ऑड भी होना चाहिए। समझ में आ रहा है कि दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव ऑड इंटीजर हैं जिनका सम है सेवेंटी सिक्स, तो आप फाइंड करो। समझ में आया बात। तो अभी आइए इसको मैं आपको समझा देता हूँ। ये पहला वाला आप मान लो यहाँ पर let the first odd number या फिर फर्स्ट पॉजिटिव ऑड इंटीजर, इतना लिख लेना ताकि आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हो जाए वो। तो let the first positive odd integer be x, यानी कि फर्स्ट वाला जो हमारा एक्स है, तो जो सेकंड वाला होगा कंसेक्यूटिव यानी लाइन से आने वाला, तो मान लो कि पहला वाला थ्री है, ऑड बोल रहा था हमको, तो पहला हम थ्री मान लेते हैं, वो ऑड है। तो दूसरा वाला कौन सा होगा, थ्री के बाद दूसरा कौन सा ऑड नंबर आता है, फाइव ही आता है। इसका मतलब कि अगर हम पहला वाला को थ्री मान रहे हैं तो दूसरा वाला हमको एक्स प्लस टू लिखना पड़ेगा, तभी ना फाइव आएगा। अगर ये हमारा थ्री है मान लो यहाँ पर, तो हमको अगला पता है फाइव होता है। तो ऑड नंबर जब आते हैं तो हमको उसमें टू प्लस करना पड़ता है, तब हमको पता चलता है कि three plus two equal to five. समझ में आया। तो यहाँ पर हमने वन क्यों किया था, क्योंकि लाइन से आने वाले नंबर को बोला गया था। यहाँ पे हमको टू ऑड नंबर के बारे में बोला जा रहा था, इसीलिए हम क्या करेंगे एक्स और दूसरे नंबर को मान लेंगे एक्स प्लस टू। तो ये मान लेते हैं हम, दिमाग में अगर मानना चाहो कि इसको कैसे मैंने माना, तो इसको आप मान लो कि थ्री होगा तो दूसरा वाला फाइव होगा, और फाइव को हम क्या लिखेंगे, एक्स प्लस टू ही लिखेंगे, यानी कि थ्री प्लस टू ही लिखेंगे। Is that clear? तो अब हमको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है कि इन दोनों को जब ऐड करते हैं एक्स और एक्स प्लस टू को, तो हमारा आंसर कितना आता है, सेवेंटी सिक्स आता है। फिर सेम टू सेम वही हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा two x plus two equal to seventy six, तो फिर ये टू इधर जाएगा ट्रांसफर होकर के माइनस हो जाएगा, तो इधर हो जाएगा सेवेंटी फोर, फिर ये टू इधर आएगा नीचे में, तो ये बन जाएगा हमारा X equal to seventy four by two, उसको डिवाइड दीजिएगा, आपका आंसर रेडी है, एक्स पता चल जाएगा। और एक्स प्लस टू यानी कि दूसरा नंबर है उसमें आपको ऐड करना है। अभी मैं 14 वाला समझा देता हूँ, उसको सॉल्व करके मैं बता दूंगा ताकि आपको आखिरी तक समझ में आ जाए। 14 नंबर में देखो हमसे क्या कर रहा है कि find three consecutive positive even integer whose sum is 90, यानी कि अब अपने को फिर से पॉजिटिव इंटीजर ही बताना है, लेकिन वो होने चाहिए इवन। तो अब मान लो हम फर्स्ट वाले को एक्स मानेंगे, फिर से हर जगह आपको स्टार्टिंग वाले को एक्स ही मान लेना है, ठीक। तो मान लेते हैं कि पहला वाला अगर 2 होगा तो दूसरा मतलब 2 होगा, तो दूसरा वाला कितना होगा, 4 होगा। तो अगर हमने पहला वाले को x माना है तो सेकंड वाला क्या होगा, इसमें भी x प्लस टू ही होगा, यानी कि x प्लस वन कर दिया तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा वाला x प्लस टू होगा, क्योंकि अगर ये हमारा 2 रहता मान लो तो दूसरा वाला क्या रहता, टू प्लस टू यानी कि 4 ही ना रहता, 2 के बाद 4 आता है, फिर कितना आता है, 6 आता है, तो तीसरा वाला हमारा क्या हो जाएगा, टू प्लस फोर हो जाएगा। समझ में आया? यानी कि जो तीसरा नंबर है हमारा वो हो जाएगा एक्स प्लस फोर, ताकि हमें 6 मिल सके। ये हमने माना है ना, ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके। आप हमेशा जब भी कंफ्यूजन हो ना इस तरीके से छोटे नंबर से मानना कि मान लेते हैं कि पहला नंबर 2 होगा तो दूसरा नंबर कितना होगा, 4 होगा, तो हम लोग उसको क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस टू लिख सकते हैं, क्योंकि हमने पहले वाले को एक्स माना है तो दूसरा वाला जाहिर सी बात है एक्स प्लस टू होगा तभी हमारा 4 आएगा, और जो तीसरा वाला होगा एक्स प्लस फोर होगा तभी हमारा 6 आएगा, क्योंकि एक्स मतलब हमने 2 है मान लेते हैं दिमाग में, तो फिर 4 ऐड करेंगे तभी ना 6 आएगा। तो ये कंजिक्यूटिव यानी लाइन से आने वाले 3 हमारे पॉजिटिव इंटीजर हो जाएंगे। तो ये हमें 3 इंटीजर मिल गया, ठीक है। आपको वही स्टेटमेंट वही लिखना है, लेट द फर्स्ट नंबर या फर्स्ट क्या दिया हुआ था इसमें, positive even integer is x, फिर second positive integer is x plus two और third positive even integer is x plus four, ये लिख लेना है। फिर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लगाना है और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमसे जो कहा गया है वही हमको करना है यहाँ पे सॉल्व। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमसे क्या कहा गया है कि इन तीनों को जब हम ऐड करते हैं, यानी कि एक्स, एक्स प्लस टू को और एक्स प्लस फोर को जब आपस में ऐड करते हैं तो हमें 90 मिलता है। तो अब आपको यही तीनों नंबर फाइंड करना है। तो आइए जल्दी से फाइंड कर लेते हैं। ये वाला मैं ही करके बता देता हूँ। ऐड हो जाएगा ये एक्स एक्स एक्स, ये 3 टाइम है तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, फोर और टू जो हमारा है ये प्लस हो जाएगा तो बन जाएगा 6, और इक्वल टू 90 हमारे पास पहले से है, तो ये अब 6 इधर ट्रांसफर हो जाएगा तो हो जाएगा three x equal to ninety minus six, क्योंकि इधर प्लस में था, तो हो जाएगा हमारा three x equal to eighty four. अब हमको 3 को भी इधर ट्रांसफर करना है ताकि एक्स का वैल्यू मिल जाए हमें, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा हमारा एट्टी फोर डिवाइड बाई थ्री, क्योंकि ये 3 इधर मल्टीप्लाई में था। इनको आपस में कट कर दो, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, बच गया टू, टू चल जाएगा इधर, तो ये बन जाएगा हमारा 24। तो 3 के टेबल में 24 आता है 8 टाइम पे, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, फिर थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टेन जा थर्टी, तो हमारा एक्स इक्वल टू हो गया कितना, 28 हो गया। यानी कि जो फर्स्ट नंबर है ना हमारा, फर्स्ट पॉजिटिव इंटीजर जो हमें दिया हुआ था क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, वो कितना है, 28 है। तो सेकंड अब हमारा कितना होगा, तो इस टाइप से आप लिखना भी है, so second पॉजिटिव इंटीजर आप पूरा लिखिएगा, मैं बस सेकंड नंबर लिख दे रहा हूँ शॉर्टकट में यहाँ पे। वो कितना होगा, सेकंड वाले को हमने क्या माना था, एक्स प्लस टू माना था यहाँ पे ये वाला, और थर्ड वाले को एक्स प्लस फोर माना था। तो सेकंड वाले में आपको करना है एक्स प्लस टू, यानी कि एक्स की जगह में आप लिखना है ट्वेंटी एट प्लस टू, तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी। और उसी तरीके से थर्ड वाला भी हम बता देंगे, तो थर्ड वाले को हमने कितना माना था, एक्स प्लस फोर माना था, तो ये भी हो जाएगा हमारा ट्वेंटी एट प्लस फोर यानी कि थर्टी टू। तो फर्स्ट नंबर आपका हो गया twenty eight, second number thirty और थर्ड नंबर थर्टी टू। इस तरीके से आपको इसके सभी क्वेश्चंस को फाइंड करना था। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा 14 तक। अब हम चलते हैं question number 15 के पास। 12, 13, 14 हम अच्छे से पढ़िएगा, इनमें से एक क्वेश्चन आता ही आता है और ये आगे चल करके बहुत काम आता है इस टाइप का क्वेश्चन। आइए question number 15 समझ लेते हैं। question number 15 क्या कहा जा रहा है हमसे कि डिवाइड 184 इंटू टू पार्ट्स, ठीक है, यानी कि 184 को टू पार्ट्स में डिवाइड करो, यानी कि एक नंबर को मान लो 186, दूसरा को 2 मान लो, या वन नंबर को मान लो 100, दूसरे को दूसरे पार्ट को 84 मान लो, यानी इसको टू पार्ट में हमको डिवाइड करना है बस। उसके बाद हमसे क्या बोल रहा है, ताकि such that one third of one part may exceed one seventh of other part by eight, यानी कि उसमें से जब हम दो पार्ट में जब हम डिवाइड करें तो जो वन थर्ड पार्ट हो उसमें से जो फर्स्ट पार्ट है ना हमारा, उसका वन थर्ड जो पार्ट हो वो ज़्यादा हो सेकंड पार्ट के वन सेवन्थ से, और कितना ज़्यादा हो तो एट ज़्यादा हो। और यही हमें यहाँ पे हिंट भी बता दिया साफ साफ कि मान लो कि हमने डिवाइड किया, let the two parts be x, एक पार्ट को हम एक्स मान लेते हैं तो दूसरा पार्ट जाहिर सी बात है one hundred forty eighty four minus x होगा, क्योंकि अगर हम मान लो यहाँ पे टू या थ्री स्टेप्स नहीं मानना आपको, एक्स ही मानना है पहले, पहली बात। और दूसरा part one hundred eighty four minus x कहाँ से हुआ, तो अगर पहला पार्ट हमारा मान लो यहाँ पे टू रहता तो दूसरा पार्ट कितना होता, 182 रहता, क्योंकि टोटल हमारे पास 84 था, तो eighty four, one hundred eighty four को हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं और एक पार्ट को हम टू मान लेते हैं, तो दूसरा पार्ट को हमको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, 184 में से टू माइनस करना पड़ेगा, जो कि हमारा 182 आएगा आंसर। समझ में आया बात? तो इसीलिए यहाँ पर हमारा 184 में से एक्स को माइनस करेंगे तो हमें दूसरा पार्ट के बारे में पता चलेगा कि दूसरा पार्ट कितना है। या फिर अभी समझ में नहीं आया तो फिर से एक बार समझाता हूँ। मान लो कि फर्स्ट पार्ट हमारा एक्स मान लेते हैं, यानी कि 184 को हम 100 में डिवाइड दे देते हैं एक, और दूसरा कर देते हैं 84, यानी इसको अलग अलग पार्ट में डिवाइड करते हैं तो 100 और 84 मान लेते हैं इसे अलग अलग पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट जो हमारा 100 है तो दूसरा पार्ट कितना है 100 के बाद 84 है हमारा दूसरा पार्ट बचा हुआ, वो निकालना अगर हमें है मैथ के टर्म पे तो हम कैसे निकालेंगे, तो 184 में से हम 100 माइनस करेंगे तभी ना हमको पता चलेगा कि 84 है दूसरा वाला पार्ट। तो वही चीज़ यहाँ पे किया है, बस ये एक पार्ट को एक्स मान लिया है और दूसरा वाला पार्ट जो है हमारा 184 माइनस एक्स हो गया। समझ में आ गया। अब यहाँ पे हमसे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग और क्या कहा है कि उसको इस तरीके से डिवाइड करो कि वन थ्री जो फर्स्ट पार्ट का वो ज़्यादा हो किससे, वन फोर सेवन से सेकेंड पार्ट के, यानी कि सेकंड पार्ट का वन सेवन कितना होगा, सेकंड पार्ट को आपको लिखना है और वन बाई सेवन उसका लिख देना है। और ज़्यादा कितना है ये जानने के लिए हमें माइनस करना पड़ता है, ये आपको पता ही है। देखिए सेवन फोर से कितना ज़्यादा ये जानने के लिए हम लोग को सेवन माइनस फोर करना पड़ता है ना, तो हमको पता चलता है थ्री। उसी तरीके से यहाँ से वन थर्ड में से वन सेवन को हम माइनस कर देंगे। तो हमको ये भी बताया गया था आगे चलकर, इसमें और भी काम आसान कर दिया था कि कितना ज़्यादा हो तो एट ज़्यादा हो तो इक्वल टू एट हो जाएगा, और यही हमारा बन जाएगा इक्वेशन।
समझ आ गया? आइए जल्दी से मैं आपको इक्वेशन को सॉल्व करना सिखा देता हूँ, क्योंकि मेन है इक्वेशन को सॉल्व करना। इक्वेशन तो आपने समझ गया, ये थोड़ा सा बड़ा इक्वेशन है, ऐसा भी आपने सॉल्व नहीं किया किसी भी क्वेश्चन में पिछले, तो इसको मैं आपको सॉल्व करना सिखा देता हूँ जल्दी से। स्टेटमेंट तो आप डायरेक्ट हिंट से भी लिख सकते हैं, या फिर अपना चाहे तो अगर आप खुद से ईजिली बनाना चाहें तो बना सकते हैं। मेन है आपको मैं चलिए आइए सिखा देता हूँ इक्वेशन को सॉल्व करना। तो ये हमारा इक्वेशन है। सबसे पहला काम आप क्या करेंगे कि ब्रैकेट को ओपन करेंगे, यानी इसका मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों से, क्योंकि ये यहाँ पे एक नंबर है वन बाई सेवन, ब्रैकेट के अंदर दो हमारे पास नंबर्स हैं, एक तो वन हंड्रेड एटी फोर है और एक हमारे पास एक्स है, और यहाँ पे कुछ नहीं साइन है, इसका मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन है, इसलिए इसका मल्टीप्लाई इससे भी होगा और इसी का मल्टीप्लाई इससे भी होगा। तो हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे, इसे वन बाई थ्री एक्स लिखेंगे इसको तो, या फिर आप इसको एक्स बाई थ्री भी लिख सकते हैं। वन का एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स बाई थ्री हो जाएगा, माइनस, और ये वाला जो प्लस है हमारा माइनस हो जाएगा वन हंड्रेड एटी फोर, और माइनस और माइनस जो हमारा प्लस हो जाएगा एक्स, और डिवाइड बाई हो जाएगा सेवन। इस तरीके से बस न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई होता है, डिनोमिनेटर का ऊपर नीचे कुछ नहीं, बस नीचे में मल्टीप्लाई होता है सीधे सीधे। तो इसके नीचे वन था तो सेवन का इन दोनों के नीचे वाले वन से मल्टीप्लाई होगा तो सेवन ही आएगा। तो मल्टीप्लाई आपको समझ में आ गया किस तरीके से हुआ। और इक्वल के उस साइड है हमारे पास एट। अब इसको आपको करना है सॉल्व। तो सॉल्व करने का तरीका क्या आपको पता ही है, थ्री और सेवन का आपको लेना पड़ेगा एलसीएम। तो थ्री और सेवन का एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी वन, क्योंकि दोनों हमारे आपस में को प्राइम नंबर है, केवल इनका वन जो है कॉमन फैक्टर है। तो ट्वेंटी वन इसका एलसीएम हो गया। ट्वेंटी वन से हम थ्री को डिवाइड देंगे तो आंसर आ जाएगा सेवन, और सेवन को ऊपर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन वन जा सेवन, और ये एक्स भी यहाँ पर हम लिख सकते हैं डायरेक्ट सेवन वन जा सेवन, और सेवन का जब हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एक्स ही आएगा, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे सेवन एक्स लिख दें, माइनस का साइन लगा लीजिए। अब ये जो हमारा ट्वेंटी वन है इसको सेवन से डिवाइड देना है आपको, सेवन से डिवाइड देंगे तो हमारा थ्री आएगा आंसर, और थ्री का वन हंड्रेड एटी फोर से मल्टीप्लाई अब आपको करना पड़ेगा। तो ये हम यहाँ पे रफली कर सकते हैं, one hundred eighty four multiply three, three four जा ट्वेल्व का टू कैरी हो गया वन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, वन फाइव का फाइव कैरी हो गया टू, थ्री वन जा टू और थ्री फाइव, यानी कि फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू इसका आएगा आंसर। ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड देंगे तो थ्री आएगा, और थ्री के ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू हो जाएगा। और फिर प्लस का साइन है तो प्लस का साइन लगा लीजिए, और फिर से वही सेवन से डिवाइड करेंगे हम ट्वेंटी वन को तो कितना आएगा हमारा, पता है थ्री आएगा, और थ्री के ऊपर एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा ये थ्री एक्स। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है ये। Is that clear? अब कुछ नहीं बचा, अब नॉर्मल आपको जो भी एक्स एक्स है उनको आपस में प्लस कर देना है, तो सेवन एक्स और थ्री एक्स हो जाएगा हमारा ten x minus five hundred fifty two, और यहीं पर इसको ट्रांसफर भी कर दीजिए डायरेक्ट। आप चाहे तो अगले स्टेप में भी कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर भी कर सकते हैं, हम डायरेक्ट कर देते हैं। एट मल्टीप्लाई हो जाएगा हमारा ट्वेंटी वन, और उसके बाद फिर अब हम इसका मल्टीप्लाई कर लेते हैं यहाँ पे, तो हो जाएगा ten x minus five hundred fifty two equal to eight one जा एट और एट टू जा सिक्सटीन, यानी कि वन हंड्रेड सिक्सटी एट। अब हम इस नंबर को भी इधर ट्रांसफर कर लेते हैं, तो हो जाएगा हमारा ten x equal to one hundred sixty eight, इधर माइनस में था, इधर आकर के ये प्लस में हो जाएगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू, तो हो जाएगा ten x equal to two और एट टेन का जीरो कैरी हो गया वन, फाइव और वन सिक्स और सिक्स ट्वेल्व का टू कैरी हो गया वन, फाइव और वन सिक्स और वन ये सेवन, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। ऐड करने के बाद हमको एक्स का वैल्यू निकालना है तो टेन को भी सेट ट्रांसफर कर देंगे, seven hundred twenty divide by ten, तो ये हो जाएगा हमारा एक्स इक्वल टू जीरो से जीरो कट होकर के सेवेंटी टू।
Is that clear? तो आपको पता चल गया कि वो नंबर कितना है, 72 है। तो लास्ट में आप लिख भी सकते हैं कि the required number is 72। इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना था। अब ये जल्दी से question number 16 और 17 जो है हमारे, है ना, रुपीज़ वाले, उनको भी इस वीडियो में समझा देता हूँ। वीडियो थोड़ा लेंथी हो रहा है, तो जो 18 19 है ना ईयर्स वाले, जो क्वेश्चन ईयर वाले, ये भी इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चन अलग अलग तरीके से इंपॉर्टेंट है, उनको मैं नेक्स्ट वीडियो में समझा दूंगा। इस वीडियो में आप ये जो रुपीज़ वाले, जो सिक्के वाले क्वेश्चन है, नोट वाले, सिक्के वाले, इनको समझ लो कि इनको कैसे सॉल्व किया जाता है। क्या कहा जा रहा है question number 16 में कि sum of rupees 500 is in the form of denomination of rupees 5 and rupees 10, यानी कि 5 रुपीज़ का और 10 रुपीज़ का नोट वगैरह है या सिक्का वगैरह है, उसको मिला करके जो अमाउंट हो रहा है वो बन रहा है 500। यहाँ पे ये नहीं बता रहा है कितना 5 का सिक्का और कितना 10 का है, ठीक है, बस इतना बता रहा है हमें कि 500 उनको मिला करके बन रहा है। If the total number of notes is 90, sorry यानी कि नोट है, यहाँ पे सिक्का नहीं है, नोट्स हमको साफ साफ बता दिया, यानी कि 5 और 10 का नोट है वहाँ पर। तो टोटल जो नोट है वहाँ पे इन दोनों को मिला करके वो 90 पीस है। तो हमको ये बोल रहा है कि find the numbers of note of each type. तो बताइए कि ईच टाइप के कैसे कितने कितने नोट हैं। तो मेन इसका फिर से वही है, इक्वेशन बनाना। आइए जल्दी से आपको मैं इक्वेशन समझा देता हूँ। सबसे पहले आप क्या करना है, मान लेते हैं कि जो 5 रुपी के नोट हैं वो कितने हैं, एक्स पीस हैं, ठीक है ना। तो जो 10 रुपीज़ के नोट होंगे वो कितने होंगे, तो टोटल कितने नोट हैं, 90 हैं, जिसमें से 5 रुपीज़ के नोट है एक्स। तो 90 में से अगर हम एक्स माइनस कर दें तो हमें पता चल जाएगा कि 10 रुपीज़ के नोट कितने हैं। यानी कि मान लो कि जो 5 रुपीज़ का नोट है वो है कितने हमारे पास, 80 पीस हैं, ठीक है। तो 10 रुपीज़ के नोट कितने होंगे हमारे, 90 माइनस 10 हो जाएंगे, सॉरी 80 हो जाएंगे। तो हमें पता चल जाएगा कि 10 रुपीज़ के 10 नोट हैं। समझ में आया बात ना। इसीलिए 10 रुपीज़ के नोट को हम क्या लिखते हैं, 90 माइनस एक्स लिखते हैं। यानी टोटल जो है 90 पीस है, जिसमें से इतने पीस जो है हमारे 5 रुपी के नोट हैं। तो उन दोनों को हम माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि 10 रुपीज़ के कितने नोट हैं। तो 5 रुपीज़ के नोट पता चल गया हमें, और 10 रुपीज़ के नोट हमने मान लिया इतना होगा, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे लिख लीजिएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि 5 रुपीज़ के नोट को और 10 रुपीज़ के नोट को जब हम ऐड करते हैं तो आता है हमारा 500। तो ये गलती यहाँ पे कई बार बच्चे कर देते हैं। क्या गलती कर देते हैं कि 5 रुपीज़ के नोट को बस एक्स मान लिए हैं तो एक्स लिख देते हैं और प्लस कर देते हैं 10 रुपीज़ के नोट को क्या मानना है हमने, 90 माइनस एक्स और इक्वल टू लिख देते हैं 500। तो ये गलती हो जाता है। यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि 5 रुपी का नोट है, समझ में आया। ये जो एक्स है नंबर ऑफ नोट है, यानी कि एक पीस मान लो कि है ये, तो अगर हमको नंबर रुपीज़ बताना है, क्योंकि ये 500 हमको क्या दिया, रुपीज़ दिया हुआ है, तो हमको 5 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एक्स से, क्योंकि 5 रुपी के जो नोट है उनका नंबर है एक्स, तो 5x लिखेंगे हम। उसी तरीके से 10 रुपीज़ का जो नोट है यानी कि 90 माइनस एक्स, उसको हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, तब ना हमें पता चलेगा कि उसका अमाउंट कितना है और इसका अमाउंट कितना है। अगर हम मल्टीप्लाई ही नहीं करेंगे, केवल नंबर ऑफ नोट बता देंगे, जैसे कि 5 पीस है, मैं बोल देता हूँ डायरेक्ट ये 5 पीस हमारे पास 5 रुपी के नोट हैं, तो क्या उससे 5 पीस का वैल्यू पता चल गया क्या आपको? नहीं पता चला ना। 5 पीस का 5 रुपी के नोट अगर 5 पीस है हमारे तो उसका वैल्यू कितना होगा, 25 रुपीज़ होगा। लेकिन अगर आप केवल 5 लिख देंगे तो उसका वैल्यू 5 तो हो नहीं जाएगा। उसी तरीके से आपको 5 मल्टीप्लाई एक्स करना है कि 5 रुपीज़ के नोट है एक्स पीस, तो 5 मल्टीप्लाई एक्स यानी कि 5x। उसी तरीके से 10 रुपीज़ का नोट है 90 माइनस एक्स, तो 10 मल्टीप्लाई 90 माइनस एक्स।
Is that clear? ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा और प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो ये फिर हाथ में आ जाएगा, दिमाग में आपके बैठ जाएगा कि इस तरीके से आपको मल्टीप्लाई भी करना है। तो ये बनेगा आपका ओरिजिनल इक्वेशन। अब इसको आप सॉल्व कर दीजिए, बस मेन था इतना समझाना, अब सॉल्व करना आपका पूरा काम है, आप कर ले सकते हैं। फिर मैं बता देता हूँ, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा और इसी का इससे भी मल्टीप्लाई होगा। तो टेन का नाइन्टी से होगा तो नाइन हंड्रेड हो जाएगा, नाइन वन जा नाइन और ये दो जीरो माइनस से साइन लग जाएगा, टेन का एक्स से होगा तो टेन एक्स हो जाएगा और इक्वल की उस साइड फाइव हंड्रेड। तो ये अब हमारा हो जाएगा five x minus ten x और ये नाइन्टी जो इधर ट्रांसफर कर देंगे हम, फाइव हंड्रेड पहले से है, नाइन्टी प्लस में था, इधर आकर के नाइन्टी बोल रहा हूँ, नाइन हंड्रेड जो है वो माइनस में हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा टेन में से फाइव माइनस होकर के फाइव एक्स, लेकिन बड़े वाले माइनस का साइन है तो साइन माइनस का रहेगा और इक्वल के उस साइड इधर फोर हंड्रेड हो जाएगा हमारा और फिर से ये माइनस का साइन लग जाएगा क्योंकि बड़े वाले नंबर में माइनस का साइन है। अब ये माइनस और ये माइनस कट हो जाएंगे तो five x equal to four hundred हो जाएगा और एक्स इक्वल टू हमारा हो जाएगा फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाई फाइव। अब इसको आप कट करो और आपका आंसर रेडी है। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, यानी कि एट और ये जीरो, ये जीरो बचा हुआ था ना, तो फाइव के टेबल में फोर्टी आएगा एट टाइम पे और ये जीरो उतर जाएगा। तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा एट्टी, यानी कि जो number of five rupee note है वो है एट्टी पीस। तो आप लास्ट में लिख भी देना कि five rupee number of five rupee note is eighty. और फिर उसी तरीके से टेन रुपीज़ का नोट कितना होगा, तो टेन रुपी का जो नोट है वो हमने कितना माना है, नाइन्टी माइनस एक्स माना है, यानी कि नाइन्टी में से हम एट्टी को माइनस कर देंगे तो हो जाएगा हमारा टेन। तो ये हो जाएगा हमारा टेन पीस, यानी कि नाइन्टी जो टेन रुपीज़ का नोट है वो टेन पीस है। शायद शुरू मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो शायद सही निकला, मैंने शायद टेन या फाइव इसी टाइप से कुछ एग्जाम्पल दिया था, तो उसी के बराबर में आया आंसर हमारा। तो ये हो गया हमारा question number 16 का सॉल्व। समझ में आ गया आपको कैसे सॉल्व करना था और कैसे मानना था। अब हम चलते हैं question number 17 के पास भी। ये भी जो 17 वाला भी है ना, सेम इसी तरीके से बनेगा, बस एक बार थोड़ा सा समझना है आपको। question number 17 हमसे क्या कहा जा रहा है कि सुमित्रा नाम की एक गर्ल है, उनके पास थर्टी फोर रुपीज़ हैं। सुमित्रा है thirty four rupees in fifty paise and twenty five paise coins, यानी कि कॉइन्स है उनके पास फिफ्टी पैसे का और ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन है, और टोटल कितना रुपीज़ है मिला करके इन सभी कॉइन्स को थर्टी फोर रुपीज़ है। तो अब हमसे ये कहा जा रहा है कि if the number of twenty five paise coins is twice the number of fifty paise coins, यानी कि जो ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन है वो डबल है फिफ्टी पैसे कॉइन्स, यानी कि फिफ्टी पैसे का अगर टेन पीस कॉइन है तो ट्वेंटी फाइव पैसे का ट्वेंटी पीस कॉइन है, उसका डबल। समझ में आया बात? तो हमसे यही पूछ रहा है कि how many coins of each kind does she have, यानी कि उस लड़की के पास, उस बालिका के पास कितने कॉइन्स है ट्वेंटी फाइव पैसे के और कितने कॉइन्स है फिफ्टी पैसे के, ये हमको बताना है। ये भी बहुत ही ईजी बनेगा, ये मैं आपको जल्दी से समझा देता हूँ कॉपी में। यहीं पे हम समझा देते हैं, बहुत ही छोटा सा ये सॉल्व होगा। क्यों होगा सॉल्व? क्योंकि हिसाब से हमके बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो फिफ्टी पैसे का कॉइन्स है उससे डबल है ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन, यानी कि पहले हमको किसको मानना पड़ेगा, फिफ्टी पैसे का कॉइन। तो जैसे यहाँ पे मैंने let the number of rupees five rupee note माना था ना, यहाँ पे आपको मानना है let the number of five rupee coin, तो वो हमारा कितना हो जाएगा, कितने पीस, एक्स पीस, यानी कि फाइव रुपीज़ का जो कॉइन है वो एक्स पीस है।
फाइव सॉरी फाइव रुपीज़ बोल रहा हूँ, फिफ्टी पैसे का कॉइन। उसके बाद मानिएगा देन ट्वेंटी फाइव पैसे कॉइन्स इक्वल टू, यानी कि ट्वेंटी फाइव पैसे का जो कॉइन है वो कितना पीस होगा। साफ साफ क्वेश्चन बोला है कि डबल है तो हो जाएगा वो टू एक्स, क्योंकि अगर फिफ्टी पैसे का एक्स है तो ट्वेंटी फाइव पैसे का डबल कितना हो जाएगा, ट्वाइस मतलब होता है टू एक्स। अब हमसे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यही कह रहा है कि उन दोनों कॉइन्स को जब हम ऐड करते हैं तो कितने रुपीज़ बन जाते हैं हमारे पास, थर्टी फोर रुपीज़ बन जाते हैं। तो पूरा आपको पिछले ही वाला जो आपने प्रोसेस यूज़ किया था वही आपको दोहरा देना है, यानी कि एक्स पीस है फिफ्टी पैसा का तो फिफ्टी एक्स हो जाएगा, प्लस आपको करना है टू एक्स में किसका मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव का, जैसे यहाँ पे हमने टेन रुपीज़ का नोट किया था, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई होगा क्योंकि ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन है, कितना टू एक्स है तो मल्टीप्लाई टू एक्स। अब बस यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि हमको जो नम रुपीज़ दिया है ना वो क्या में दिया है, रूपी में दिया है, यानी जो वैल्यू पैसे का वो रूपी में दिया है, और हमको जो कॉइन दिया हुआ है वो पैसे में दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप क्या करो ना कि ये रूपी वाले को भी पैसे में कन्वर्ट कर लो, यानी कि थर्टी फोर रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं उसको आप यहाँ पे लिखो, तो उससे आपका ईजिली सॉल्व होगा और सही सॉल्व होगा। तो थर्टी फोर रुपीज़ में वन रुपीज़ में हंड्रेड पैसा होता है, तो थर्टी फोर रुपीज़ में कितना होगा, थर्टी फोर हंड्रेड पैसे होंगे, यानी कि थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड पैसे होंगे। बस अब यहाँ पर आपका ये बन गया इक्वेशन, इसी को आपको सॉल्व करना है। तो ये हो जाएगा फिफ्टी एक्स और ये भी ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई टू से होगा तो ये भी हो जाएगा फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी एक्स और इक्वल टू हो जाएगा three thousand four hundred. Is that clear? तो अब आपको क्या करना है, इन दोनों को ऐड कर लेना है, तो हो जाएगा ये hundred x equal to three thousand four hundred. X का वैल्यू निकालना है तो x equal to three thousand four hundred, ये हंड्रेड इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, टू जीरो से टू जीरो कट हो गया, तो एक्स इक्वल टू हो गया थर्टी फोर, यानी कि फिफ्टी पैसे का कितने कॉइन है तो थर्टी फोर कॉइन है फिफ्टी पैसे का। और उसी तरीके से ट्वेंटी फाइव पैसे का कितने कॉइन है हमारे पास, जब थर्टी फोर है फिफ्टी पैसे का, एक्स का वैल्यू हमारा थर्टी फोर निकला, यानी कि एक्स हमने किसको माना था, फिफ्टी पैसे को माना था, समझ में आ रहा है। और ट्वेंटी फाइव पैसे को अब हमको निकालना है तो उसका हमको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एक्स के साथ, तो एक्स वैल्यू थर्टी फोर है, तो यहाँ पे हो जाएगा two x equal to two multiply thirty four, यानी कि सिक्सटी एट, फोर टू जा एट और फोर थ्री जा सॉरी टू थ्री जा सिक्स, यानी सिक्सटी एट कॉइन्स हैं कितने पैसे के, ट्वेंटी फाइव पैसे के। इस तरीके से आपको नंबर ऑफ कॉइन और नंबर ऑफ नोट पते करने हैं, और इस तरीके से बहुत सारे अलग अलग क्वेश्चन भी आते हैं आगे चल के, हो सकता है इस चैप्टर में है, इधर तो मैंने नहीं देखा है पूरा, फिर भी हो सकता है आ सकता है। तो ये हो गया आपका question number 17 तक सॉल्व। question number 18 से आगे जितने भी क्वेश्चन हैं एज से रिलेटेड उन सभी को अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.